मैं आप तमाम लोगों को बहुत एहम जानकारी देना चाहता हूँ एक सो तेज जो दिल्ली वगबोर्ट की परपटी हैं उसको लेकर के हम लोग हाई कोर्ट गए थे और आज हाई कोर्ट के अंदर सुनवाई हुई जिसमें दिल्ली वगबोर्ट की तरफ से सीनियर एड़ोकेट राहूल महरा जी पेश हुए वजी शफीक साब पेश हुए और तक्रीबन एक घंटा बहस चली और एक घंटे की बहस के बाद जजज साब ने मिनिस्ट्री ओफ हाउसिंग एन अर्बन अफेर्ज मिनिस्ट्री को जिसने लेटर लिखा था कि अब इन परपरटी पे दिली वखबोर का कोई अख्तियार नहीं रहा उसको नोटिस किया और साथ ही साथ ये भी कहा कि एक नई पेटीशन ये जो एक नोटिस मिनिस्ट्री ओफ हाउसिंग एन अर्बन अफेर्ज मिनिस्ट्री ने दिया है उसके खिलाफ आप नई पेटी इस जारी हो गया जवाब दाखिल करने के लिए और दो तीन दिन के अंदर अंदर नई पेटीशन हम दायर करेंगे और अल्ला की जात से पूरी उम्मीद है कि कोट से हमें इन्शालला इनसाफ मिलेगा और दिली वखबोर्ड की 123 पोपर्टी में से एक भी पोपर्टी जाने नहीं देंगे बस आप लोग ये भरोसा रखिए और हम हर तरह से मजबूती के साथ कितने भी वकील कितने भी बड़े वकील हम को करने पड़ें पूरी मजबूती के साथ हम लोग इस केस को लड़ेंगे और इन्शालला एक एक पोपर्टी की हिफाज़त हम लोग करें शुक्रिया